नागोर में मुख्य मंत्रिय अशोग गहलोत ने सभा को संबोधित किया और इसी दोरान उन्होंने मोधी और भाजपा सरकार पर जम कर निशाना साधा कहा कि देश में अराजकता का माहौल है मोधी जी ने इन पांच सालों में जुमले बाजी के लावा कुछ भी काम नहीं किया ना ही देश में काला धन वापस आया और ना ही युवाओं को रोजगार मिला कॉंग्रेस ने आते ही किसानों का कर्ज़ा माफ कर दिया आपको बदा दें कि नागोर में सीएम अशो गहलोत ने कॉंग्रेस के उमिद्वार जोती मिर्धा के समर्थन में जनता से वोट की अपील की और साथी जनता को संबोदित करते वे केंदर सरकार पर निशाना साधना नहीं बूला कहा कि आज देश में पियम मोदी के बदोलत आराजकता का माहौल है और साथी ये भी कहा कि भाज़पा सरकार ने इन पांच सालों में जुमले बाजी के अलावा कोई भी काम नहीं किया